स्व देवी प्रसाद पांडे जी लगभग सत्तर वर्ष के वृद्ध थे। शरीर उनका कमजोर हो गया था। बहुत दिनों से खांसी, कफ और ज्वर की आपको शिकायत था। इस कारण आपका स्वास्थ्य बहुत गिर गया था। एक चतुर्दशी को आप उपवास में थे और शिवार्चन करने के बाद कैंची आश्रम महाराज के दर्शन करने गए। उन्होंने जैसे ही बाबा को नमन किया, बाबा ने उनके माथे में लात मार दी। वे अपने को साथ नहीं पाए और गिर पड़े। वे बाबा से प्रार्थना करने लगे कि अज्ञानतावश जो भी अपराध उनसे हुआ हो वे उन्हें क्षमा कर दें। बाबा बोले, तूने पहाड़ की माइयों को अमरनाथ के दर्शन कराने ले जाना है। यद्यपि आप अपने स्वास्थ्य से लाचार थे, पर आपने बाबा की आज्ञा मान ली और दो दिन बाद आपने माइयों के साथ अमरनाथ की कठिन यात्रा के लिए प्रस्थान किया। पहलगांव से आप नगे पैर ही अपने इष्ट देव के धाम को चले और वहां जाकर आपने विधिवत रुद्राभिषेक किया। ये बाबा की एक लात का चमत्कार था कि उनमें ऐसी शक्ति का संचार हुआ कि वे अपने शारीरिक कष्टों से मुक्त हुए और सानंद इस कठिन यात्रा को कर पाए।